तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। तो हर रोज़ की तरह आज की भी जो टेक न्यूज़ है वो क्वाइट इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो पूरा टेक न्यूज़ जरूर वॉच करके आना, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। दोस्तों मोटोरोला के अपकमिंग स्मार्टफोन्स की मैं बात कर लूँ तो मोटोरोला G45 इसकी इंडियन लॉन्च कंफर्म हो गई है। इसे इंडियन मार्केट में ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को लॉन्च किया जाने वाला है एंड ऑलरेडी इसका जो लैंडिंग पेज है वो फ्लिपकार्ट पर भी आ चुका है। तो इसके स्पेसिफिकेशन ओवरऑल रिवील हो चुके हैं एंड यह जो फोन है वो अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के प्राइस कैटेगरी में लाया जाएगा। तो इस प्राइस कैटेगरी में देखा जाए तो ओवरऑल स्पेसिफिकेशन मुझे ठीक ठाक ही लगे। एक तो प्रोसेसर के तौर पर इसमें Snapdragon six S gen three chipset होने वाले हैं, जो कि देखा जाए तो अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के प्राइस कैटेगरी में एक बढ़िया प्रोसेसर है। साथ में प्रीमियम वेगन लेदर डिजाइन इसमें मिलने वाले हैं। तो ओवरऑल तीन कलर वेरिएंट में इसे लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा डिस्प्ले की बात कर लूँ तो 6.5 इंच की 120 हर्ट्ज डिस्प्ले इसमें होने वाली है, जिसमें एक तो गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन होने वाला है एंड टोटल इसमें थर्टीन फाइव जी बैंड्स भी होने वाले हैं। साथ में पीछे की तरफ डुअल कैमरा का सेटअप होने वाला है, जिसमें प्राइमरी कैमरा सेंसर जो है वो 50 मेगापिक्सल का क्वाड पिक्सल कैमरा होगा main camera and 2 megapixel का डेप्थ सेंसर, साथ में पाँच एम एच की बैटरी होने वाली है एंड इसे एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ one twenty eight GB storage में लॉन्च किया जाएगा। तो ओवरऑल देखा जाए दोस्तों तो स्पेसिफिकेशन तो ठीक ठाक ही है इस प्राइस कैटेगरी में एंड सेम प्राइस कैटेगरी में डायमेंसिटी सेवेंटी फिफ्टी चिपसेट के साथ भी स्मार्टफोन अवेलेबल है रियलमी की तरफ से, realme P1। तो परफॉर्मेंस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होने वाला है Snapdragon six S gen three and Dimensity seventy fifty chipset में। तो आप realme P1 को भी ले सकते हो, नहीं तो आप मोटोरोला के ये स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो डेफिनेटली मोटोरोला G45 के लिए आप वेट कर सकते हो। अगली न्यूज़ की बात कर लूँ तो वो रियलमी की तरफ से निकल के आ रही है। दोस्तों पिछले वीक के न्यूज़ में मैंने आपको बताया था कि रियलमी का जो अपकमिंग इवेंट है उसमें Realme 300 watt fast charging support को शोकेस करने वाला है। तो अभी रिसेंट जो इवेंट हुआ है उसमें रियलमी ने 320 वाट सुपरसोनिक चार्ज को शोकेस किया है एंड इसमें उन्होंने दिखाया कि कैसे चौवालीस सौ बीस एम एच की जो बैटरी है zero to hundred percent around चार मिनट थर्टी सेकेंड में यह बैटरी को फुल चार्ज कर देता है। तो आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा यह बैटरी को फास्ट चार्ज करता है, लगभग पाँच मिनट आप मान के चलो। तो पिछले साल भी ओप्पो ने 240 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट को शोकेस किया एंड उसमें भी उन्होंने दिखाया था कि लगभग 4000 एम एच की बैटरी को अराउंड 9 मिनट्स में यह फुल चार्ज करता है, लेकिन यहाँ पर जो टाइमिंग है और भी कम हो गई है। इसके अलावा Xiaomi ने भी 300 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट को शोकेस किया था। तो ओवरऑल देखा जाए तो गुड न्यूज़ तो है ही, लेकिन कंपनियों को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जो फास्ट चार्जिंग है उसकी वजह से बैटरी लाइफ कम ना हो, साथ में बैटरी एक्सप्लोड जैसे इशू लोगों को फेस ना करना पड़े, प्रॉपर सेफ्टी का उन्हें ध्यान रखना पड़ेगा। अगली न्यूज़ की बात कर लूँ तो वो सैमसंग की तरफ से निकल के आ रही है। दोस्तों सैमसंग का जो upcoming Galaxy S25 Ultra है उसका फर्स्ट लुक बाहर आया है, एक इमेज बाहर आई है जिसमें क्लियरली आप देख सकते हो कि फ़ोन का जो कॉर्नर है उसको राउंड किया गया है। फिलहाल जो करंट मॉडल है उसमें शार्प कॉर्नर अवेलेबल कराए गए हैं। तो यूजर्स के इन हैंड फील को लेकर अभी करंट मॉडल्स में काफ़ी कुछ कॉमन कंप्लेंट्स भी आ रही है, तो उसको लगता है सैमसंग ने ठीक करने की कोशिश की है। शार्प कॉर्नर को रिप्लेस किया गया है राउंड कॉर्नर के साथ। बाकी जो display size and aspect ratio को आप क्लियरली देख सकते हो वो बिल्कुल सिमिलर ही लग रहे हैं S24 Ultra की तरह। तो डिस्प्ले साइज हो सकता है कि बिल्कुल सिमिलर हो। साथ में राइट साइड में आपको एस पेन भी नजर आ रहा होगा जो कि कॉमन है। तो फिलहाल इसे एज आप अभी रूमर्स के तौर पर ही लेना। एंड जहां तक बात रही लॉन्च की, तो next year Galaxy S25 Ultra को लॉन्च किया जाएगा। साथ में प्रोसेसर को लेकर भी रूमर्स है कि Snapdragon 8 Gen 4 का चिपसेट इसमें होने वाला है। अगली न्यूज़ को बात कर लूँ तो वो वीवो की तरफ से निकल के आ रही। दोस्तों Vivo T3 Pro 5G भी बहुत जल्दी लॉन्च होते हुए दिख सकता है। इनफैक्ट इसका जो लैंडिंग पेज है वो ऑलरेडी फ्लिपकार्ट पर आ चुका है, तो इसी मंथ इसे भी लॉन्च किया जाने वाला है। एंड जो टीजर बाहर है उसमें क्लियरली आप देख सकते हो कि एक तो इसमें आपको कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रही है, तो इसमें भी अपडेट्स आ रही है कि 4500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल सकती है। एंड इस फोन को लेकर लीक्स भी है कि यह बिल्कुल रीब्रांडेड स्मार्टफोन होने वाला है, जो 21 अगस्त को iQOO Z9s Pro launch होगा उसके जैसा ही सिमिलर स्पेसिफिकेशन इसमें भी होने वाले हैं। तो इसमें भी Snapdragon 7 Gen 3 चिपसेट देखने को मिल सकता है। साथ में सोनी का I M X eight series का कैमरा इसमें देखने को मिल सकता है। तो एक रीब्रांडेड स्मार्टफोन ही होने वाला है। आगे जैसे ही इसके स्पेसिफिकेशन रिवील होंगे इसके ऊपर तो मैं बात करूंगा ही, लेकिन जो iQOO Z9s Pro है वो भी एक क्लोज कंपटीटर होने वाला है अंडर 25,000 के प्राइस कैटेगरी में। जो भी इसके क्लोज कंपटीटर है उसको एक टफ कंपटीशन भी है देने वाला है। अगली न्यूज़ को बात कर लूँ तो वो रियलमी की तरफ से निकल के आ रही। दोस्तों अब रिसेंटली इंडिया में Realme 13 Pro and 13 Pro Plus को लॉन्च किया गया है। तो अब इसका जो सक्सेसर है वो realme 15 सीरीज होने वाला है, क्योंकि अपडेट्स आ रही है कि जो realme 14 सीरीज है उसको नहीं लाया जाएगा, क्योंकि चाइना में जो 14 नंबर है उसको ओमिनस माना जाता है, यानी अनलकी नंबर है। तो इसीलिए realme 13 सीरीज के बाद डायरेक्ट realme 15 सीरीज आगे आपको देखने को मिल सकता है। एंड realme 15 सीरीज के कुछ लीक्स की मैं बात कर लूँ तो अपडेट्स आ रही है कि जो कैमरा लेआउट है वो realme 15 सीरीज में चेंज होने वाला है, क्योंकि अभी फिलहाल सर्कुलर कैमरा लेआउट आपको देखने को मिलता है and entire design realme 15 series में चेंज होने वाली है। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है, लेकिन जो 14 सीरीज है वो नहीं आने वाला है। इसके अलावा दोस्तों गूगल का जो Pixel 9 सीरीज इंडिया में अवेलेबल हुआ है तो उसमें अभी केवल Pixel 9 एंड साथ में Pixel 9 Pro XL को ही इंडिया में अवेलेबल किया जाने वाला है। Pixel 9 Pro कुछ दिनों के बाद इंडिया में अवेलेबल होने वाला है, लेकिन इंडियन प्राइस ऑलरेडी बाहर आ चुकी है। एंड Pixel 9 का प्राइस ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, लगभग 80,000 के प्राइस कैटेगरी में इसका बेस वेरिएंट लॉन्च किया गया है, ट्वेल्व जीबी रैम सपोर्ट के साथ two fifty six GB storage. तो उस हिसाब से देखा जाए तो Pixel 9 का प्राइस ओवरऑल मुझे ठीक ठाक ही लग रहा है, क्योंकि बैंक ऑफर्स मिलाकर यह अराउंड आपको 70,000 के प्राइस कैटेगरी में अवेलेबल होने वाला है। एंड इसमें काफी कुछ अपग्रेड भी हुए हैं, Tensor G4 चिपसेट लाया गया, साथ में कैमरा में भी इंप्रूव हुआ है, 50 प्लस 48 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। And storage and RAM type की बात कर लूँ तो उसको लेकर गूगल ने थोड़ा सा निराश किया है। इसमें L P D D R five X RAM and U F S three point one की स्टोरेज टाइप सारी डिवाइस में मिलने वाली है, चाहे वो Pixel 9 Pro हो, 9 Pro XL and Pixel 9 Pro Fold, उसमें भी बिल्कुल यू एफ एस 3.1 की स्टोरेज मिलने वाली है। साथ में दोस्तों Pixel 9 सीरीज में मुझे Pixel 9 Pro XL थोड़ा सा ज़्यादा पसंद आया, लेकिन इसका जो प्राइस है वो भी बहुत अधिक है। बेस मॉडल इंडिया में अराउंड 1,25,000 के प्राइस कैटेगरी में अवेलेबल होने वाला है, लेकिन इसमें काफ़ी कुछ अपग्रेड देखने को मिले। एक तो डिस्प्ले साइज को भी बढ़ाया गया है 6.7 इंच की, साथ में Tensor G4 chipset and इसमें पीछे की तरफ ट्रिपल लेयर कैमरा का सेटअप होने वाला है, 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर, साथ में 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 48 मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा भी होने वाला है, जिसमें 5x ऑप्टिकल जूम, साथ में इसमें 30x सुपर रीच जूम का भी फैसिलिटी दिया गया है। एंड मैक्सिमम इसमें आप एट के थर्टी एफ पी एस में Pixel 9 Pro XL में वीडियो शूट कर पाओगे रियर कैमरा से, तो ये भी एक प्लस पॉइंट इसमें होने वाले हैं। लेकिन ध्यान रखना कि अभी Pixel 9 Pro कुछ दिनों के बाद इंडिया में अवेलेबल होगा। तो आप में से कितने लोग Pixel 9 या Pixel 9 Pro XL को बाई कर रहे हो, ये नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो फाइनली दोस्तों आज का हमारा टेक न्यूज यहीं पर समाप्त होता है। एंड आज के जितने भी टेक न्यूज़ थी उसमें से कौन सा न्यूज़ आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, साथ में लाइक करना मत भूलना। एंड रेगुलर बोल रहा हूँ कि इस चैनल का जो रीच है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, तो वीडियोज़ देखने के साथ साथ दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करो, ठीक है। साथ में आप लोग मुझे ट्विटर इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, उन सबका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो लोग भी नए हो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो फिलहाल इस टेक्निक में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टेक्निक में, तब तक ले stay safe and bye bye.